नमस्कार दोस्तों, ठंड का मौसम था, शीतलहर पूरे राज्य में बह रही थी। कड़ाके की ठंड में भी उस दिन राजा सदा की तरह अपनी प्रजा का हाल जानने के लिए भ्रमण पर निकला। महल वापस आने पर देखा कि महल के मुख्य द्वार पर एक वृद्ध बैठा हुआ है। पतली धोती और कुर्ता पहने हुए वृद्ध ठंड से कांप रहा था। कड़ाके की ठंड में उस वृद्ध को बिना कपड़ों के देख राजा चकित रह गया। उसके पास जाकर राजा ने पूछा, क्या तुम्हें ठंड नहीं लग रही? तो वृद्ध ने उत्तर दिया, लग रही है, पर क्या करूँ, मेरे पास गर्म कपड़े नहीं हैं। इतने वर्षों से कड़कड़ाती ठंड में यूँ ही बिना गर्म कपड़ों के गुजार रहा हूँ। भगवान मुझे इतनी शक्ति दे दे देता है कि मैं ऐसी ठंड में सह सकूँ। राजा को वृद्ध पर दया आ गई। उसने कहा, तुम यहीं रुको, मैं अंदर जाकर तुम्हारे लिए गर्म कपड़े भिजवाता हूँ। वृद्ध प्रसन्न हो गया। उसने राजा को कोटि कोटि धन्यवाद दिया। वृद्ध को आश्वासन देकर राजा महल के भीतर चला गया, किंतु महल के भीतर जाकर अन्य कामों में व्यस्त हो गया और वृद्ध के लिए गर्म कपड़े भिजवाना भूल गया। अगली सुबह एक सिपाही ने आकर राजा को सूचना दी कि महल के बाहर एक वृद्ध मृत पड़ा है। उसके मृत शरीर के पास जमीन पर एक संदेश लिखा हुआ है जो वृद्ध ने अपनी मृत्यु के पूर्व लिखा था। संदेश ये था, इतने वर्षों से मैं पतली धोती कुर्ता पहने ही कड़ाके की ठंड सहते हुए जी रहा था, किंतु कल गर्म वस्त्र देने के तुम्हारे वचन ने मेरी जान ले ली। दोस्तों, इस छोटी सी कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि दूसरों से की गई अपेक्षाएं अक्सर हमें उन पर निर्भर बना देती हैं, जो कहीं ना कहीं हमारी दुर्बलता का कारण बनती हैं। इसलिए अपनी अपेक्षाओं के लिए दूसरों पर निर्भर रहने के स्थान पर स्वयं को सबल बनाने का प्रयास कीजिए। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।